सबी भाईयों को नमस्कार स्वागत है फिर से आपका अपने यूटूब चैनल सिहाग मुरा फारम पर और दोस्तों फिर से मैं बताना चाहूंगा सुमेसर के डैरी फारम पर आए हैं और आज इस कटड़ी की तो वीडियो बनाए ही बनाएंगे लेकिन साथ ही जो एक बहुत ही कम समय में जो इतना नाम किया है सुमेसर ने इतने बड़ी पहचान बनाई अपनी उसके उपर बात कर है क्योंकि जो युवास में गनाए लेकिन आघर बे रास्ता ही नहीं पता होगा कि कैसे इस फिल्ड में आए तो कैसे आ सकते हैं तो इस लोम देख सकते हैं तो कैसे एक जो आम्म में कुँगा लड़केने आम एक यूथ ने कैसे अपना इतना बड़ाgen नाम किया तो चलिए दोस्तों बहुत ही शांदार वीडियो होने वाड़ी है सभी वाई जुडे रहें लाश्ट तक वीडियों वे ठीक वाई चलिए वीडियो की स्टाटिंग करते हैं तो सबसे पहले दो मिलते हैं सलिए सुमेश सर से ही उनको नवस्कार करते हैं और फिर वीडियो की नंबर दें क्योंकि जो भी मेरे वाई इस वीडियो में नए जुड़े हैं उनको भी आपको जो मुबाईल से कॉंटेक्ट करना हुआ तो कर सकते हैं नाम सुमेश कुमार कली गाउं जिला बाज़ानी इंतरगती अपना फारम इसका नाम सीपीस कैटल फारम तालु के नाम से सरका फारम है और अपना प्लेश नंबर और दें जी जी तो सरका मैंने फिर से एक बार नंबर दें आप बाई को जो भी आ यह तो सबसे पहले तो सबसे पहले चीवेंटेज के बारे में बताएं फिर आपके जो प्रियास면 आपके जो बीक तो सबसे पहले सबसे सर्क्राइब उसकी और के इस साथ महीने के माइने झाह साइट के लिए अच्छी मिल्किंग की है उसकी बेटी है और देख सकते हैं काफी अच्छे जो सभाव में हैं पहुत ही शांदार इसकी पिछे से एक बार दिखाएंगे जरूर तो सरी इसी फादर लाइन कौन सी एक बार बताएं इसका फादर यूपी अमने इसकी मावेश दे थी अच्छा लेके आये थे तो यूपी ओम्बिर शिंग रठी जी की जो था बदल नाम से बादल नाम से ओम्बिर सिंग जी रठी है जो उनके पास है बादल बूल वह इसका फादर है तो काफी अच्छी आइड लैंद देख सकते हैं आप च्छाइस साथ महीने सर साथ महीने ओगे और अच्छा अच्छा दो बार प्राइज भी इस ने अपना लोहा मनुआ चुकी है यह प्रदश्णियों में कहां कहां पर सर डबी और नेला में यह जी पतियावाद डिश्टिक में जो शो हुए थे इस साल के उन में इस कटडी ने अपना लोहा मनुआ है 6 महीने की उमर में काफी अच्छा प्रदशन कर उसने इस कटडी ने अपना लोहा मनुआ है तो काफी चांदार है देख सकते हैं आप लेंथ देखी मुझे बहुत पसंद आई क्योंकि इतनी कम उमर में इतनी ग्रोथ बहुत ही कम मिलती है कटडियों में पैर क्वाल्टी देखें यह होती है ग्रोथ और मिल्किंग की काफी अच्छी है नीचे से हम दिखाते हैं इसकी अडर वगयरा यह देखिए जो थन क्वाल्टी है काफी अच्छी देखें कितना गयब है बहुत ही जबरदस्त यह देखिए बिलकुल मुटीया थन है कोई दिक्कत नहीं है ब बार बार बताता हूं अच्छे मिल्किंग के पशुव में मिलती है और बहुत ही जबरदस्त एक बार खोल के दिखा सकते हैं सर देखिए तोड़ा चला के दिखाएंगे कटटी को काफी अच्छी आइट लैंथ है वीडियो में साहथ थोड़ा कम दीख रहा हो लेकिन आप कटटी में देखेंगे तो काफी अच्छी लगेगा आपको यह देखिए कितने आइट लाइन थे बहुत ही शांदार है तो चलिए दोस्तों वीडियो तो मैंने कवर कर दी है कटटी की वीडियो कवर कर दी है आप जो सरका लाइफटाइल है कहां से शुरुआत की थी उसके काफी फोकस रहता इनकी लाइफ में क्योंकि देखो बहुत ही कम समय में इन्होंने अपना नाम कमाया है तो आज जानेगे कि कैसे इन्होंने कहां से स्टार्टिंगी थी और क्या कुछ किया था तो सर एक बार फिर से नमस्कार और बताएं मेरे वीवर्स को जो यूथ है मेर कि कहां से आपने कैसे स्टार्टिंग की क्या सोचकर स्टार्टिंगी बताएं एक बर थोड़ा के साथ तो वहां से हमने शोग पैदा होता कंपीटिशन का जी जी तो तो सर ने पताया कि जैसे 2012 में लगबग इने शोग हुआ था और जो निवास होती अपने गाउं का कंपीटिशन होता है वह पहले कंपीटिशन में इन्हों ने अपनी भैंस लगाई थी और उसमें ही लोहा मनुआ था और फिर अपने फारंपर आने लगे सर और मेरे पिताजी से थोड़ी दोस्ती हुई और वहां से कुंगडगाउं में से इन्होंने कटड़ा परचेज किय था जिसका नाम रख्या गया था सम्राट जो कि 28 बार ओल इंडिया का चैंपिन रहा है तो सरे आपने कितने टाइम रख्या था और कब जागे चैंपिन बढ़े उसके बारे मताइं तो सरे एक बार मैं आप से जानना चाहूंगा जो सम्राट बूल आपने खरीद दिया था सब्सक्राइब गजा है जोसकी कितनी किमत में खरीद दया था और मतलब क्या सोच के खरीद दया था क्योंकि जो मेरी यूथ उसको बहुत होते था दस महींने की उमर में तराइब लगाया थी सर ने बहुत अच्छी किमत में खरीद द्याथा तो क्या सोच के लिए था सर वो बस वैसे श्योग था कि अच्छा लगया वो कटड़ा अच्छा है जी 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 तो ने खरीद लिया तो 2014 में पहले तो तीन बार नमर में आया था वो जी और 2014 में आ अगी बात है सरी जी जी फिर तो मैं लार लग गई देख सकते हैं नैशनल मेडल कितनी ड्रोविया रखी है यह मैं बता दूं बहुत कम समय में अपने लोहा मनुआया है और बहुत ही शांदार देख सकते हैं बैठके मैं चोगर्दे लगी हुई हैं कवर मुश्किल से कर प बार बार नंबर में रहने के बाद 2006 में पीडियाफे में फेस्टा अच्छा अच्छा अधर बूल में चेंपिर मड़ा था चैंपिर उस ताहिं हमने वो सेल कर देथा 31 लाग रुपए का सेल कर दिया और मैं कुझा एक तांता लग या था जब 31 लाग का कोई बूल सेल और उससे कोई महंगा पशू बिक्या था उस टाइम पर तो समराट बूलता सही सही का ना सर कोई गल्थ तो नहीं बिल्कुल जी बिल्कुल और उसके बाद हमने सर्ताज क्या रख्या था सर्ताज काफी अच्छा बूल रहा है वो भी कई बार फेश्ट आया सेकिन थर्ड काफी बार अपना लोहा मनवा चुका है सर्ताज बूल भी तो मदर लाइन का भी कुछ बहुत ही ज्यादा इफेक्ट पड़या है क्योंकि इतनी पांच बताई सर्ने बहुत ही ज्यादा इट होती है बहुत इशांदार आइट लैंध आगे सर मैं पूछना चाहूंगा की ज वही हमने तो सुरू से एक ही चीज़ पकड़ी है जी मिलक पलस ब्यूट्टी जी जी दूद क्या तो नहीं होना चीज़ उसके साथ साथ सुन्दरता भी होनी चीज़ जो कंपिटिशन में भी नंबर में आई जी जी मलब अकेला दूद से जा किसानों को दूद में तो फैदा सब्सक्राइब जी और पहले व्यात में 14 पलस से उसकी कई कटड़ी ओंगा दूद 15 पलस सोडा पलस से चारा पलस तक उसकी बहुत सी कटड़िया गई है बहुत ही शांदार मिलक रिकोर्ड कर वाया है समराट की कटड़ियों ने वी जी बिलकुल कराएंगे सर और सर एक बा है उसकी मा का रिकोर्ड पैस्ट टाइम 19 किलो 700 गराम है जी और 26 कि उसकी मा थी दाद्दी का रिकोर्ड जो 24 किलो था तो पहुत ही मिलकिंगा मैं कूंगा बेस्ट बूल है तो सर आगे की क्या निती रहेगी जो सिमन चल रहे हैं क्या उमीद रखते हैं और मेरी एक खास करते हैं जी मलब दूद के साथ सुन्दरता कोई भी बैस है कटडी है कोई भी हम खरीदते हैं जी तो उसमें दोखा नहीं रहेगा वह मारी कमी रहेगी हम उसकी कैर कैसी करते हैं जी और जो हो सकता है बैसा पड़े पास हलकी है जी उसको अच्छा सिमन रखाएंगे जी बताया कि अच्छा अगर पशुदन रखेंगे अच्छी केर करेंगे तो उसमें यूथ मैं आपको बता दूं कोई नुकसान नहीं है कोई घाटे का सोधा नहीं होगा और अगर आपके पास हलकी महस भी है तो सर ने बताया कि उस पर अच्छा सिमन यूज करके हम एक करना चाहूंगा काफी बहुत से स्टेटों की यह जी ट्रोफिया बहुत ही शांदर देख सकते हैं काफी अच्छी तो ठीक है भाईयों नमस्कार सारी यूद को मेरी तरफ से हुसला बनाने के लिए शुब कामना है लगे रहो क्योंकि एक ऐसी फिल्ड है जिसमें नाम भी बनेगा फेम भी बनेगा और इंकम तो होगी होगी साथ साथ तो युवा साथियों लगे रहो जुटे रहो अपने परशुदन के साथ और सभी भाईयों को नमस्कार जल्दी आएगे अपनी नेक्स्ट वीडियो और सारे भाई शेयर भी करते हो चैनल ने ज्यादा से ज्या आज के ठीक वाईयों नमस्कार सभी को दन्यवाद